नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। यूपी में टीजीटी और पीजीटी के लिए आवेदन चल रहे हैं, फॉर्म भरे जा रहे हैं। तो आवेदन से संबंधित, फॉर्म फिलिंग से संबंधित जो भी डाउट्स हो रहे हैं, साथ ही साथ तैयारी कैसे करें और सर्टिफिकेट को लेकर भी कई सारे डाउट्स हैं, तो जो भी आपके मन में डाउट्स आ रहे हैं लगातार आप लोग कमेंट के माध्यम से हमें बता रहे हैं और उन सभी प्रश्नों को, आपके सभी डाउट्स को यहाँ पर लगातार सॉल्व किया जा रहा है। तो ये क्यू एन ए का क्वेश्चन एंड आंसर का तीसरा सेशन होगा। अब तक दो वीडियो अपलोड हो चुके हैं। फॉर्म फिलिंग के लिए भी स्टेप बाय स्टेप आप फॉर्म कैसे भरेंगे इस पर भी एक वीडियो अपलोड किया जा चुका है। तो आज का जो ये सेशन होगा इसमें हम किन किन बिंदुओं पर करेंगे चर्चा, ये सारे बिंदु आपके सामने हैं और एक एक करके इन सभी प्रश्नों के उत्तर मैं आपको देने वाला हूँ। तो देखिए, सबसे पहले लास्ट ईयर में सब्जेक्ट काम्बिनेशन नहीं है तो क्या फॉर्म भर सकते हैं? ये सवाल कई बार पूछा गया आप लोगों के द्वारा और कई बार मैंने इसका उत्तर भी आप लोगों को दिया है, लेकिन फिर भी कई लोग संशय में आ रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको सबसे पहले ही आंसर कर देना उचित समझा है। और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, मान लेते हैं कि आपने जो है बीएससी किया हुआ है, ठीक है। बीएससी में आप फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में और थर्ड ईयर में जो आपके विषय हैं वो मैं लिख देता हूँ। फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में आपने फिजिक्स पढ़ा है, केमिस्ट्री पढ़ा है, मैथ पढ़ा है, ठीक है। दो साल आगे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ हो गए। थर्ड ईयर में आकर आपने ले लिया है फिजिक्स और मैथ, केमिस्ट्री को आपने छोड़ दिया है। अब यहाँ पर कुछ लोगों का सवाल ये है कि साइंस के लिए क्या वो एलिजिबल हैं। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर साइंस के लिए जो एलिजिबिलिटी है वो ये है कि स्नातक में आपने फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों पढ़ा है, तो दो साल तक आपकी फिजिक्स और केमिस्ट्री यहाँ पर रही है, इसलिए यस यू आर एलिजिबल, ठीक है। आप बेसिकली दो विषयों के लिए एलिजिबल हैं। अगर फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ से आपने आवेदन, अ, मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ आपने पढ़ा हुआ है स्नातक में, तो आप साइंस से भी कर सकते हैं आवेदन और मैथ से भी कर सकते हैं आवेदन। दो दो के लिए एलिजिबिलिटी आपकी यहाँ पर बन रही है। अब बी एस, बी ए को लेकर चलते हैं। मान लेते हैं कि सोशल साइंस का कोई स्टूडेंट है और बी ए में फर्स्ट ईयर में और सेकेंड ईयर में और थर्ड ईयर में उनके विषय इस प्रकार से हैं। मान लेते हैं उन्होंने एक हिंदी लिया हुआ है और इकोनॉमिक्स लिया हुआ है और हिस्ट्री लिया हुआ है, ठीक है। सेकेंड ईयर में भी यही रहेगा। थर्ड ईयर में मान लेते हैं कि आपने इकोनॉमिक ले लिया और हिंदी ले लिया, लेकिन हिस्ट्री आपने छोड़ दी है, तो ऐसी कंडीशन में क्या, तो कोई बात नहीं, क्योंकि आपने दो साल तक इकोनॉमिक्स और हिस्ट्री को पढ़ा है तो you are eligible for social science, ठीक है। थर्ड ईयर में नहीं भी बन रहा है आपका जो कॉम्बिनेशन है तो उससे कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। अब इससे बेहतर जवाब और इतनी विस्तृत व्याख्या से ज़्यादा अब मैं क्या बताऊं, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, सवाल आ रहा है कि लेखपाल या टीजीटी किस पर फोकस करें। लेखपाल परीक्षा भी होने वाली है और टीजीटी की परीक्षा भी होने वाली है, तो किस पर ज़्यादा फोकस करें। मैं आप लोगों को बहुत अच्छी सलाह यहाँ पर देने वाला हूँ। देखो, लेखपाल की डेट आ चुकी है, 24 जुलाई को आपकी परीक्षा होनी है। टीजीटी और पीजीटी के लिए अभी डेट आई नहीं है, संभावना है कि ये परीक्षा जो होगी वो अक्टूबर में हो सकती है, बहुत अर्ली होगी तो सितंबर में होगी या फिर अक्टूबर नवंबर में हो सकती है, इसके बाद भी जा सकती है। मुझे पॉसिबिलिटी लगती है कि अक्टूबर या नवंबर में परीक्षा होगी। तो मुझे लगता है कि आपको दोनों परीक्षाओं पर फोकस करना चाहिए। लेखपाल की परीक्षा होने ही वाली है, तैयारी आपने काफ़ी की हुई है, तो लेखपाल पर भी फोकस बनाए रखें, TGT PGT पर भी फोकस बनाए रखें और एक सही तरीके से रिदम बना के चलेंगे तो दोनों की तैयारी आपकी हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको कोई भी एग्ज़ाम ड्रॉप नहीं करना चाहिए, दोनों पर आपको फोकस बनाए रखना चाहिए। थोड़ी सी एक्स्ट्रा मेहनत होगी वो करिए। सर्टिफिकेट, रोल नंबर और ईश्यू डेट में क्या डालें, यहाँ पर देखो जब आप फॉर्म फिल करते हो तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, इस प्रकार से कॉलम आपको दिखाई देता होगा। इसमें क्या होता है कि ईयर ऑफ पासिंग, तो किस साल आपने स्नातक पास किया है वो आपको यहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट से पता चल जाता है। तो देखो यहाँ पर एक होता है सर्टिफिकेट, एक होता है आपकी मार्कशीट। तो सर्टिफिकेट नंबर डालेंगे तो उसका ईश्यू डेट डालिएगा, अगर रोल नंबर डालते हैं तो उसका ईश्यू डेट डालिएगा, ठीक है। तो जो डॉक्यूमेंट आप यूज कर रहे हैं उसी का ईश्यू डेट यहाँ पर डालिएगा। आप सर्टिफिकेट नंबर भी डाल सकते हैं, रोल नंबर भी डाल सकते हैं, ठीक है। ये डाउट दूर हो गया। और शादी के बाद कुछ लोगों का सरनेम चेंज हो जाता है, ठीक है। ऐसे भी क्वेश्चंस आ रहे हैं कि सरनेम बदल गया है शादी के बाद, तो क्या लिखें। तो कोई बात नहीं, हाई स्कूल में जो आपका रहा है नाम मूल रूप से वही नाम रखिएगा, सरनेम भी वही रखिएगा, ठीक है। चेंज वाला मत रखिएगा क्योंकि उसका तो कोई प्रमाण है नहीं, लेकिन हाई स्कूल में तो आपका जो है वही रखना। तो हाई स्कूल के मुताबिक ही अपना नाम रखें और हाई स्कूल के मुताबिक ही अपनी डेट ऑफ बर्थ भी डालें, इसके अलावा कोई डॉक्यूमेंट मान्य नहीं होगा। और अब बात करते हैं, कुछ लड़कियों की शादी हो जाती है तो शादी के बाद उनका डोमिसाइल और जाति प्रमाण पत्र कैसे बनेगा, कहाँ से बनेगा। तो यहाँ पर देखो, जो शादी जब हो जाती है तो जाति प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र में से कुछ लोग कहेंगे आपसे कि पति के पक्ष से बनेगा, ऐसा नहीं है। ये बातें बिल्कुल स्पष्ट कर दी गई थी पिछली बार ही, और इस बार भी अगर आप पढ़ोगे नोटिफिकेशन को ठीक से, मैं यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ, तो यहाँ पर देखिए स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि महिला अभ्यर्थियों के मामले में पिता पक्ष से निर्गत जाति और निवास प्रमाण पत्र ही मान्य होगा। तो महिलाओं के लिए जो जाति और निवास बनेगा वो पति के पक्ष, सॉरी पिता के पक्ष से बनेगा, फादर, ठीक है। मैं फिर से बोल देता हूँ, कि महिला अभ्यर्थियों के मामले में पिता पक्ष से ही जाति और निवास मान्य रहेगा। ये बात ध्यान से सुनिए। और आपका जो देखो, अब जब आप फॉर्म भरेंगे तो वहाँ पर पति का नाम और जो है पिता का नाम आएगा, तो बेहतर होगा आप पिता का नाम डालें। महिलाएँ जो हैं वो पिता का नाम डालें और पिता की ओर से निर्गत जो आपका जाति और निवास है उसको लगा दें, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। वैसे भी जब आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब आप सर्टिफिकेट बनवाने जाएंगे, सर्टिफिकेट देखिए ये ओबीसी के लिए है और अगला सर्टिफिकेट जो है ये एससी के लिए है, कास्ट सर्टिफिकेट है ये। तो इसमें पति का तो कोई उल्लेख ही नहीं है, आप स्पष्ट देख लीजिए यहाँ पर। नाम श्री श्रीमती कुमारी, शादी हुई हो ना हुई हो, लड़का हो लड़की हो, सभी के लिए है यहाँ पर। और यहाँ पर पूछा जा रहा है कि सुपुत्र सुपुत्री, मतलब सिर्फ पिता का नाम ही लिखना है यहाँ पर, ठीक है। तो आप लड़के हों या लड़की हों, जब आप फॉर्म भरें तो अपना नाम और पिता का नाम के साथ ही फॉर्म भरें, ये आपके हित में रहेगा। और नोटिफिकेशन में सारे प्रश्नों के उत्तर भी दिए गए हैं, बस कुछ लोग खोज नहीं पा रहे हैं। अब आगे सवाल ये है कि EWS सर्टिफिकेट, हाँ क्लियर हो गया ना कि महिलाओं के लिए जो निवास होगा और जाति होगी वो फादर साइड से, ठीक है, पिता की ओर से बनेगा, ठीक है। EWS सर्टिफिकेट कब का बना हो तो EWS सर्टिफिकेट के लिए आपको बता दें जो पिछला वित्तीय वर्ष होता है, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, अभी कल कुछ लोग बोले कि सर आपने तो और कंफ्यूज कर दिया, इसमें कंफ्यूजन वाली कोई भी बात नहीं है। वर्तमान वित्तीय वर्ष कौन सा चल रहा है, सबसे पहले तो वित्तीय वर्ष के बारे में बता देता हूँ क्योंकि कुछ लोग इस शायद न समझ पाएँ। वित्तीय वर्ष जो होता है वो हर साल एक अप्रैल से स्टार्ट होता है और कब तक चलता है, अगले साल के 31 मार्च तक चलता है। वर्तमान में 1 अप्रैल 2022 से लेकर 31 मार्च 2023 तक का वित्तीय वर्ष होगा, ठीक है। 2022-23 का यह वित्तीय वर्ष है, समझ गए आप। इसके पहले का जो वित्तीय वर्ष होगा वो 2021-22 का होगा, ठीक है। तो वर्तमान समय में जब आप आवेदन करेंगे तो उसमें EWS सर्टिफिकेट जो लगेगा वो वित्तीय वर्ष 2021-22 का लगेगा, 22-23 का नहीं लगेगा, 2021-22 का लगेगा। तो ये बात आप समझ लीजिए, आपका जो EWS सर्टिफिकेट है अगर वो 2021-22 वाले वित्तीय वर्ष का बना हुआ है तो कोई दिक्कत आपको नहीं होनी है। अब वो कब आपने बनवाया था ये आपके ऊपर है, आपने अभी बनवा के, अभी आप बनवा के लाए हैं या फिर काफ़ी पुराना बनवा के रखे हैं, बस ये चेक करना है आपको कि जो वित्तीय वर्ष हो वो 2021-22 का अगर है सर्टिफिकेट आपका तो वो चलेगा, ठीक है। 22-23 का तो अभी बनेगा नहीं, और उसके पहले का अगर आप बनवा के रखे हैं 2020-21 वाला तो वो भी नहीं चलेगा क्योंकि वो पुराना हो गया है। EWS सर्टिफिकेट जो होता है वो मात्र एक साल के लिए ही वैलिड रहता है।
तो उम्मीद करता हूँ कि ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा और सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अभी भी डाउट है कमेंट करिएगा। थोड़ा सा प्रश्नों को आप लोग ठीक से लिखा करें, हिंदी में लिखा करें, स्पष्ट लिखा करें ताकि प्रश्न समझ में आए। कुछ लोग तो प्रश्न ही ऐसा लिख देते हैं कि समझ में नहीं आता कि पूछना क्या चाह रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं, अपना सवाल जो है अगर आप पूछने वाले हैं कुछ तो उसको एक दो बार समझ लीजिए कि क्या पूछने वाले हैं। स्पष्ट लिखिए, कम शब्दों में लिखिए और बेहतर होगा कि हिंदी में लिखें, ठीक है। तो चलो आज का सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया, मुझे उम्मीद नहीं भरोसा है पसंद आया होगा, और ये भी भरोसा है कि आप इसे लाइक ज़रूर करेंगे, अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर ज़रूर करेंगे। तो लाइक और शेयर आप इसे ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you so much.